उत्तराखंड में लगातार बारिश हो रही है और खासकर कुमाऊं में बारिश का काफ़ी असर देखने को मिला है। कई जगह पुल भी टूटे हैं और नदियां भी उफान पर हैं। आने वाले दिनों में मौसम कैसे रहने वाला है, कितनी तेज़ी बारिश पकड़ेगी, इसको लेकर हमारे साथ बातचीत के लिए मौजूद हैं उत्तराखंड मौसम विभाग के निदेशक डॉक्टर विक्रम सिंह जी। सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका आज तक पर।
जी नमस्कार।
इस समय बारिश की क्या स्थिति है, आने वाले दिनों में बारिश कैसी रहने वाली है, क्योंकि पिछले 48 घंटे में कुमाऊं पर काफ़ी कहर बरपाया है मानसून ने, आप कैसे देखते हैं?
बिल्कुल देखिए, हमने दो तारीख से आगे ही Red Alert वो कर लिया था कुमाऊं रीजन के लिए, और उसमें फिर हमने बोला था कि जो बीच में की जो पीक है वो आपको छः और सात को देखने को मिलेगा। तो सात तारीख रात को जो है सबसे ज़्यादा एक्टिविटी हुई है। अगर ये पास्ट ट्वेंटी फोर आवर्स में हम देखते हैं तो कुमाऊं रीजन में मानसून कंडीशन विग्रस्त रही है, और उसमें भी अगर डिस्ट्रिक्ट्स की बात करें तो उसमें जो है चंपावत और उधम सिंह नगर डिस्ट्रिक्ट में सबसे ज़्यादा है, फिर उसके बाद नैनीताल है और उसके थोड़ा कम फिर और डिस्ट्रिक्ट जो कुमाऊं के हमारे बच रहे उसमें है। तो अगर आप चंपावत में देखें तो जो बनबसा स्टेशन है वहाँ पे 43 या 431 एम एम या 43.1 सेंटीमीटर जो है रेन हुई है, तो अपने आप में बहुत ज़्यादा रेन है ये जो है, ठीक है। इसी तरह 22 सेंटीमीटर के आसपास जो है चंपावत स्टेशन पे भी मिली है। तो इस तरह की रेन्स मिली है। और, और भी जो आपके जो है उधम सिंह नगर है या नैनीताल डिस्ट्रिक्ट है उसमें हैवी से वेरी हैवी रेन्स जो है मैनी प्लेसेस में है। तो इस तरह की स्थिति है, तो वहाँ पे जो है विग्रस्त पूरा जो है मानसून कंडीशन वो रही है। अब अगर देख रहे हैं, लेकिन इसमें साथ में यही था कि जैसे कंटिन्यूसली हमने रखा था, प्रशासन के साथ भी हमारा समन्वय चलता रहा और हम उनको भी अपडेट देते रहे कि इन इन एरिया है, ये डिस्ट्रिक्ट है जहाँ की जो ज़्यादा दिक्कत हो सकती है। विशेषकर जो यूएस नगर डिस्ट्रिक्ट है, तो हमने ये भी बोला था कि जो पहाड़ों में भी बारिश होगी वो भी पानी बह के अल्टीमेटली उसी में आना प्लेन एरिया उसमें जो है, तो यहाँ जल भराव की स्थिति काफ़ी वो देखने को मिली। तो वो स्थिति बिल्कुल वो बनी है। और हालांकि अभी तक जो सूचना ये है कि कोई जान की नुकसान नहीं है, लेकिन हाँ लोग जो है दिक्कत में है, परेशानी में है, फंसे हुए हैं कुछ जो है, तो उनको निकालने या करने की, सुरक्षित वो करने की वो कार्रवाई उनकी चल रही है। तो ये स्थिति आज मैं समझता हूँ कि बनी रहेगी थोड़ा जो है, क्योंकि ऑलरेडी जल भराव एकदम ख़त्म नहीं होगा वो, और, और भी जो एक्टिविटी अभी वहाँ रह चली रही है। लेकिन हाँ ये कहूँगा कि आज सब बारिश की एक्टिविटी कम है, फिर भी हमने एहतियात के तौर में आइसोलेटेड heavy rains जो है, जो आपका चंपावत है और नैनीताल है या यूएस नगर डिस्ट्रिक्ट, उसमें रखा है, क्योंकि मॉडरेट या हैवी रेन अगर थोड़ी बहुत भी मिल जाती इस तरह से भी, तो एकदम जो लेवल कम नहीं होंगे जो है ना, तो कहीं ना कहीं आज भी जो है जो रेस्क्यू ऑपरेशन है या उसमें थोड़ी बहुत दिक्कतें हैं तो वो चीज़ें बनी रहेंगी। हालांकि बारिश अपने आप में कम होनी शुरू हो गई ऑलरेडी जो है, और कल भी आप देखेंगे नौ तारीख को तो और भी डिस्ट्रिक्ट्स की बात करें तो उनमें भी कम है, लाइट मॉडरेट तक की रेन से बहुत ज़्यादा कोई एक्टिविटी नहीं है। दस ग्यारह में जब जा रहे हैं तब थोड़ी बढ़ रही है रेन, तो उसमें हैवी वेरी हैवी रेन तक आइसोलेटेड आप कह सकते हैं जो प्लेन्स के डिस्ट्रिक्ट है या उनसे जो लगे हमारे हिल्स के डिस्ट्रिक्ट है उनमें संभावना, अंदर के डिस्ट्रिक्ट्स में तो ज़्यादा एक्टिविटी उत्तराखंड में नहीं दिख रही है। तो लाइट मॉडरेट है। आगे मैं कहूँगा अगर वीक वर्क की बात करूँ मैं आगे, तो बहुत ज़्यादा एक्टिविटी अब आगे नहीं है। एक वीक जो है दस ग्यारह में जैसे बोला थोड़ा बहुत एक आधे स्टेशन मिलेंगे जहाँ थोड़ी ज़्यादा रेन्स है। तो कहीं ना कहीं देखिए पहाड़ों में प्रिकॉशन तो हर समय चाहिए। आप लोगों ने इसमें जो अभी चार से पाँच दिन जो एक्टिविटीज़ के लिए हम लोगों ने बोला था वो सब चीज़ें आप लोगों ने दिखाई, तो लोग उससे काफ़ी सतर्क उसमें रहे जो है मोड में। और हमने अपील भी की थी कि छः की रात और सात की रात, और विशेषकर इसमें जो है रात के समय ऐसा होता है कि लोग को ना सूचना मिल पाती है, तो उनको अलर्ट रहना है, सोना नहीं एकदम इस तरह से जो है। तो कहीं ना कहीं उन चीज़ों का मुझे लगता है असर है कि कोई चपेट में अभी तक जो है ऐसी सूचना नहीं आई है कि जो है कोई जनहानि इस तरह की हो। तो
आपकी चेतावनी के बाद प्रशासन ने भी एहतियातन जो कदम उठाए उसमें सबसे पहला ये था कि चारधाम यात्रा को स्थगित किया गया था। क्या अब चारधाम यात्री जो है यात्रा शुरू कर सकते हैं, या जो आदि कैलाश जाना चाह रहे हैं पिथौरागढ़ की तरफ वो अपनी यात्रा शुरू कर सकते हैं, लेकिन या फिर अभी भी आप चेतावनी देंगे कि यात्रा करने से बचें?
देखिए अभी तो अब जैसे मैंने बोला बारिश की जहाँ तक बात हो वो तो कम होनी शुरू हो गई, लेकिन जो एक्टिविटी अभी पीछे चली रही है तीन चार दिन कुमाऊं रीजन की खासकर बात करें तो कहीं ना कहीं रास्ते तो बंद हुए हैं। तो ये है कि बिल्कुल जा सकते हैं, लेकिन प्रशासन जैसे दिशा निर्देश देंगे कहाँ रास्ते बंद है, कहाँ पे कितना समय लग सकता है, तो आपको धैर्य रखना है एक तो जो है जब यात्रा आप करें, और जब कहीं एक्टिविटी चल रही तो थोड़ा इंतजार करें जो है, जब एक्टिविटी खत्म तो आगे बढ़ाएं जो है। तो इस तरह से आप करेंगे। और गढ़वाल की अगर बात करें तो वहाँ तो ज़्यादा एक्टिविटी नहीं रही है, तो अब कम हो गई एक्टिविटी, और आगे भी वीक भर दिख रहा है कि बहुत ज़्यादा एक्टिविटी है नहीं, लाइट मॉडरेट एक्टिविटी है, तो वो नॉर्मल या उससे कम ही एक्टिविटी है, ज़्यादा नहीं है, तो वहाँ बिल्कुल की जा सकती है यात्रा, रिज्यूम की जा सकती है। लेकिन हाँ, जैसे कुमाऊं क्षेत्र है तो वहाँ अभी भी थोड़ा जो है प्रिकॉशंस की ज़रूरत है, कहीं ना कहीं रास्ते भी जगह जगह बंद है, तो वो चीज़ों की इन्फॉर्मेशन लेते हुए आप जो है फिर अपना यात्रा कर सकते हैं। जी।
आ, हमने देखा अपनी रिपोर्ट्स में कि आ, मौसम विभाग की वार्निंग के बाद भी कई लोग नदी किनारे या नदी में जाकर रील बना रहे हैं और स्नान भी कर रहे हैं, कई लोग नहा रहे हैं। आ, उनके पास ऐसा लग रहा था, बात करने की कोशिश करी तो उनको पता नहीं था कि वार्निंग उनको मिली है, जबकि मौसम विभाग लगातार वार्निंग जारी कर रहा है। तो ऐसे में सरकार और क्या कदम उठा सकती है? जैसे पुल वगैरह भी टूट गए, गाँवों को नुकसान हो रहा है और जो जल भराव हो रहा है, तो किस तरह से लोगों तक आउटरीच अपना बनाए?
नहीं देखिए, ये तो मतलब फिर अनदेखा करना वाली बात कहूँगा मैं, जो, जो लोग इस तरह बात कर रहे हैं या बोल रहे हैं वो देख रहे हैं कि ऑलरेडी जो नदी नालों में पानी काफ़ी बढ़ा हुआ है और बारिश की एक्टिविटी भी चल रही, सामने दिख भी रहा उनको जो इस तरह का, और फिर भी अगर कोई ऐसी एक्टिविटी कर रहा है तो तो अपना रिस्क ले रहा है जान के लिए, वो कर, खतरा वो कर रहा है। जबकि ऐसा नहीं है, मीडिया के थ्रू इतना सब प्रचार हो रहा है कि भाई इस तरह का एहतियात बरतने के लिए बोला गया है, नदी नालों के आसपास बिल्कुल ना जाएँ क्योंकि वहाँ पे एकदम जल स्तर बढ़ सकता है, क्योंकि पीछे आपको नहीं पता कि कैसी एक्टिविटी रेनफॉल की हो रही है। और आप देख रहे हैं कि ठीक है आपके पास हो सकता है लग रहा कि आपको तो वहाँ पे साफ सा दिख रहा है, धूप निकल रही है और आप सोच रहे हैं कि मैं ठीक है थोड़ा जो है उसमें कोशिश करूँ जाने की जो है, तो ऐसा होगा कि जल स्तर एकदम बढ़ेगा, फिर आप बाहर निकल नहीं पाओगे जो है। तो ये बहुत ज़रूरी है कि लोग इस समय जो बरसात के सीजन में बिल्कुल भी ऐसी एक्टिविटी एडवेंचर्स वो करने की कोशिश ना करें। जी
सर, किसानों के बारे में कम बात होती है, मौसम विभाग किसानों के लिए अलग से वार्निंग जारी करता है। आपको क्या लगता है, क्योंकि ज्योग्राफिकल जो डिफरेंसेस हैं, पहाड़ की किसानी अलग है और मैदानी क्षेत्रों की अलग है, तो किस तरह से किसान जो हैं अपनी खेती को भी और अपने परिवार के, अपने गांव में जान माल को भी बचाए, इसके लिए क्या उनको कहना चाहेंगे?
बिल्कुल, देखिए गवर्नमेंट उसमें भी एक्शन ले रही है। जहाँ पे फसलें अभी जलमग्न हो गई या इस तरह का हो गया, उनको नुकसान है सीधे से, तो उसका सर्वे बिल्कुल करेंगे, उनको राहत देंगी गवर्नमेंट जो है। ऐसा उन्होंने ऑलरेडी भी एक्शन भी कुछ लेने शुरू भी किया है, जो कि मेरे पता चले हैं थोड़ा। और इसके अलावा जैसे हिल्स में भी देखते हैं कि जो रिवोल्यूट्स है उसमें पानी की वजह से बढ़ने की वजह से काफ़ी कटाव इरोजन हो जाता है, उसी के किनारे लोगों के जो खेत हैं वो वो सब है, तो कहीं ना कहीं उस चीज़ का तो सर्वे होगा। हाँ, ये कि थोड़ा समय तो लग सकता है कि भाई कहाँ पे कितना नुकसान है, किस तरह का है। तो गवर्नमेंट ने किया है कि जो उसका कंपनसेशन है लोगों को देते हैं, पर जो दिक्कत वाली बात वो ये है कि एक बार कटाव हो गया तो उसका वो उतना खेत वो चला गया, वो हमेशा के लिए उसको एक लॉस हो गया जो। तो ये चीज़ पे भी कुछ स्ट्रेटजी कि किस किस
आने वाला एक हफ्ता कैसा रहेगा किसानों के लिए?
आने वाले समय में बारिश अब कम है। अभी तो जो जहाँ जलभराव या इस तरह की स्थिति उसको ज, ज, पानी को निकासी के लिए उनको वो करना है, इंतजाम करना है, लेकिन आगे अब बारिश कम है, ये मैं कहूँगा। जी।
बहुत बहुत धन्यवाद। तो डॉक्टर विक्रम सिंह जी का कहना है कि आने वाले दिनों में बारिश का जो इंटेंसिटी है वो थोड़ी कम हो जाएगी, किसानों के लिए भी और यात्रियों के लिए भी राहत भरी खबर है, काफ़ी कम हो जाएगी और ये राहत भरी खबर है यात्रियों के लिए भी, किसानों के लिए भी। लेकिन मौसम के जो अनुमान है, मौसम की जो फोरकास्ट है, उस पर ज़रूर नज़र बनाए रखें। यात्री जो हैं उनसे धैर्य रखने के लिए कहा है।
अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो इसे लाइक ज़रूर करें। अगर चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन भी दबा दें।